SWADARSHAN DHYAN SADHANA YouTube channel में मैं डॉक्टर PUSHPA KAMBLE आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको 12 ज्योतिर्लिंग के नाम और वे कहाँ स्थित हैं, शहर का नाम और मंत्र बताती हूँ। ये जानकारी शतरुद्र संहिता में है। 12 ज्योतिर्लिंग के 12 मंत्र हैं। आपकी परेशानियों के अनुसार 12 मंत्र प्रातःकाल और संध्या काल में 108 बार कर सकते हैं। उनको करने के बाद आपकी जो परेशानी है उसमें आपको सफलता मिलती है। कुंडली में ग्रह मारक होता है, ग्रह नीच राशि का होता है, अंश बल में कमजोर होता है, अशुभ ग्रह से दृष्ट होता है। ऐसी स्थिति में जातक को खूब परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ग्रहों के अनुसार ग्रहों के मारक कारक स्थान में ग्रह होता है तब परेशानी अधिक बढ़ जाती है। तो जानते हैं कौन से स्थान में कौन सा ग्रह मारक स्थान में होता है। तो पहला सूर्य 12वें स्थान में, चंद्रमा 8वें स्थान में, बुध 7वें स्थान में, गुरु 9वें स्थान में, शुक्र 6वें स्थान में, शनि पहले स्थान में, राहु 9वें स्थान में और केतु तीसरे स्थान में। इस तरह अब पहला जो सूर्य है 12वें स्थान में है तो मरण कारक हुआ, इसके लिए मंत्र करेंगे। इससे पहले जिनकी भी कुंडली में ये जो जो स्थान बताए हैं वहाँ वहाँ ये जो ग्रह स्थित है तो वो लोगों ने उस तरह मंत्र करना है। उदाहरण, किसी की कुंडली में सूर्य 12वें स्थान में है तो उन्होंने ये मंत्र करना है, ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय। चंद्रमा 8वें स्थान में, ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय। बुध 7वें स्थान में, ओम नमो शिवाय नमो नागेश्वराय। गुरु तीसरे स्थान में, ओम नमो शिवाय नमो विश्वनाथाय। शुक्र छठवें स्थान में, ओम नमो शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय। शनि पहले स्थान में, ओम नमः शिवाय नमो कालेश्वराय। राहु नौवें स्थान में, ओम नमः शिवाय नमो भीमाशंकराय। केतु तीसरे स्थान में, ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय। जिन लोगों की कुंडली में 9 के 9 ग्रह उच्च राशि में है, उच्च राशि में स्थित है, उन लोगों ने 12 ज्योतिर्लिंग के 12 मंत्र इस प्रकार करने हैं। मेष राशि में उच्च के ग्रह जिनके कुंडली में है, मेष राशि के लोग ने रामेश्वर ज्योतिर्लिंग, ये ज्योतिर्लिंग तमिलनाडु में स्थित है। मेष राशि में सूर्य उच्च का होता है। जीवन में सूर्य का महत्व, सूर्य आत्मा, सत्य और राजस है। सूर्य में सबसे अधिक ऊर्जा होती है। मंत्र ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय। वृषभ राशि के लोगों ने इनकी कुंडली में चंद्रमा उच्च का होता है सोमनाथ ज्योतिर्लिंग गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र काठियावाड़ के वेरावल बंदरगाह में है। वृषभ राशि में चंद्रमा उच्च का होता है। स्वास्थ्य अच्छा, रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ती है, मन सुख माता का कारक चंद्रमा है। मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय। तीसरी राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोगों का जो ग्रह उच्च का होता है उस तरह उन्होंने मंत्र करना है। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग, यह गुजरात में द्वारका जिले में स्थित है। मिथुन राशि में उच्च राहु ग्रह होता है, पराक्रम बढ़ाता है, ताकत बढ़ाता है और लोगों को वशीभूत किया जा सकता है। मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय। चौथी राशि कर्क। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के बीच मान्यता व शिवपुरी नामक द्वीप पर स्थित है। यहाँ पर ओमकारेश्वर और मामलेश्वर दो पृथक पृथक लिंग है, परंतु ये लिंग एक ही के दो रूप हैं। न मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय। पांचवी राशि है सिंह राशि। घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग महाराष्ट्र प्रांत में दौलताबाद स्टेशन से 12 किलोमीटर दूर बेरुल गांव के पास, और इनका मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो घृष्णेश्वराय। छठवीं राशि है कन्या। कन्या राशि मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग आंध्र प्रदेश प्रांत के कृष्णा जिले में कृष्णा नदी के तट पर श्री शैल पर्वत पर श्री मल्लिकार्जुन विराजमान है। ये भक्त शिरोमणि के नाम पर है। यह बुध ग्रह का उच्च स्थान है। मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय। तुला राशि महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में शिप्रा नदी के तट पर पवित्र उज्जैन नगर में विराजमान है। यह शनिदेव का उच्च स्थान है। शनिदेव समय का संचालन करते हैं और मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो कालेश्वराय। आठवीं राशि वृश्चिक राशि वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग झारखंड में देवघर में स्थित है। वैद्यनाथ दैविक चिकित्सा के नाम पर है। यहाँ आकर शारीरिक और मानसिक और आध्यात्मिक विकास होता है, क्षति की पूर्ति होती है। कुंडलिनी जागरण के लिए वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग का आराधना करना आवश्यक है और मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय। धनुराशि काशी विश्वेश्वरनाथ ज्योतिर्लिंग बनारस में गंगा नदी के तट पर बसा हुआ है। विश्वनाथ सभी देवताओं के राजा हैं। केतु ग्रह का उच्च स्थान है। आत्मा की मुक्ति के लिए इस ज्योतिर्लिंग की आराधना आवश्यक है। मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय। दसवीं मकर राशि भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग महाराष्ट्र के पुणे से लगभग 100 किलोमीटर दूर सह्याद्री नामक पर्वत पर स्थित है।
मोटेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। ये मंगल ग्रह का उच्च स्थान है और मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय। कुंभ राशि। कुंभ राशि केदारनाथ ज्योतिर्लिंग हिमालय पर स्थित है। यह राहु और शनि का स्थान है। जीवन में अंधकार से और दुविधा को दूर करने के लिए इस ज्योतिर्लिंग की आराधना आवश्यक है। मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय। बारहवीं राशि मीन राशि त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग यह नासिक में स्थित है। इसका स्थान पवित्र गोदावरी नदी का उद्गम भी है। यहाँ शुक्र ग्रह उच्च के होते हैं। यहाँ मृत्युंजय मंत्र का संबंध है और इनका मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय। जिनकी राशियां चंद्र राशि के अनुसार लग्न में चंद्र राशि और लग्न राशि एक ही है वो तो देख सकते हैं, पर जिनकी लग्न अलग है और चंद्र राशि अलग है, परंतु जो मैंने अभी जो बता रही हूँ ज्योतिर्लिंग के बारे में वो चंद्र राशि के अनुसार है। चंद्र राशि अनुसार कुंडली में ग्रह मारक होते हैं या नीच राशि में होते हैं, अंशबल में कमजोर होते हैं, अशुभ ग्रह से दृष्ट होते हैं। चंद्रमा के अनुसार बारह भावों में जो जो फल मिलता है उस भाव से मिलने वाला फल में जो बाधा आती है तो बारह भाव के लिए बारह ज्योतिर्लिंग के मंत्र बता है। मंत्र सुबह शाम 108 बार करके उस भाव से मिलने वाले फायदे आपको मिल सकते हैं। पहली राशि मेष राशि। मेष राशि के लोगों ने स्वास्थ्य अच्छा रहने के लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय, यह मंत्र सुबह शाम 108 बार करना है। तो मेष राशि के लिए दूसरी प्रॉब्लम है, अगर उनके कुटुंब में धन में परेशानी आ रही है तो उन्होंने ये मंत्र करना है ओम नमो शिवाय नमो सोमनाथाय, रोज सुबह शाम 108 बार। तीसरी परेशानी मेष राशि के लोगों ने पराक्रम में आ रही है, छोटे भाई बहन से तकलीफ है, मीडिया से तकलीफ है, अड़चन आ रही है, उनके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय नमः, 108 बार रोज सुबह शाम करना है। चौथी मुसीबत मेष राशि के लोगों के लिए भूमि भवन वाहन के सुख में कमी, माँ का स्वास्थ्य खराब रहता है, माँ की सुख में कमी, इसके लिए मंत्र करना है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वर। मेष राशि की पांचवी प्रॉब्लम है शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में कमी आती है, बाधा आती है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वराय, 108 बार सुबह शाम करना है। छठवीं प्रॉब्लम है मेष राशि के लोगों को रोग से, शत्रु से, कर्जे से मुक्ति पाने के लिए, कोर्ट कचहरी के परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय, 108 बार सुबह शाम करना है। इसकी बात की मुसीबत मेष राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी, पार्टनरशिप पार्टनरशिप में अड़चन, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो कालेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना चाहिए। मेष राशि की आठवीं प्रॉब्लम, मृत्यु तुल्य कष्ट में कष्ट से जा रहे हैं, लंबी बीमारी से जा रहे हैं, मृत्यु का भय है, ऐसे स्थिति में उन्होंने मंत्र करना है, ओम नमो शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। मेष राशि के लोगों ने भाग्य साथ नहीं दे रहा उनको, धार्मिक यात्रा में बाधा आती है, धर्म के कार्य में बाधा आती है, तो उन्होंने मंत्र करना है ओम नमो शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम। मेष राशि के लोगों ने नौकरी में अड़चन आ रही, पिताजी के स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन है, मंत्र करना है ओम नमो शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम। मेष राशि के लोगों ने लाभ में कमी है, समय पे वेतन नहीं मिलता है, बड़े भाई बहन का संबंध खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय। मेष राशि के लोगों में खर्चे बढ़ रहे हैं, बीमारी बढ़ रही है, रात में नींद नहीं आ रही, इसके लिए मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह और शाम करना है। मेष राशि के लोगों के लिए परेशानियां उनके निवारण के बारे में बताया है। जिन परेशानियों के लिए जो मंत्र बताया है वह मंत्र रोज सुबह शाम 108 बार श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं, परेशानियां जल्दी खत्म हो जाएगी। मन परेशानियों से, मंत्र परेशानियों को खत्म कर देता है और मंत्र परेशानियां खत्म होने तक करना है, आपका जीवन सुखी हो जाएगा। दूसरी राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लोगों ने स्वास्थ्य अच्छा रहने के लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम। वृषभ राशि के लोगों ने धन और कुटुंब में आ रही परेशानी के लिए मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम। वृषभ राशि के लोगों ने साहस में कमी, पराक्रम में कमी, मीडिया से लाभ में कमी, छोटे भाई बहन का संबंध खराब, इसके लिए ओम नमो शिवाय नमो ओमकारेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। वृषभ राशि के लोगों ने माता के सुख में, भूमि भवन वाहन के सुख में कमी आ रही है, माता का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो धुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना चाहिए। वृषभ राशि के लोगों को शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में बाधा आती है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो मल्लिका अर्जुनाय 108 बार सुबह शाम करना चाहिए। वृषभ राशि के लोगों को रोग से, शत्रु से, कर्ज से परेशानी है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो कालेश्वराय 108 बार सुबह शाम। वृषभ राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी है, पार्टनरशिप में अड़चन है, उनके लिए ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम। वृषभ राशि के लोगों को मृत्यु का भय, मृत्यु तुल्य कष्ट, लंबी बीमारी से परेशान, पैतृक संपत्ति में अड़चन, मंत्र ओम नमो शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम। वृषभ राशि के लोगों ने को भाग्य साथ नहीं दे रहा, धार्मिक यात्रा में बाधा आ रही, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम करना चाहिए। वृषभ राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आती है, पिता के स्वास्थ्य में खराबी है, प्रसिद्धि में अड़चन आ रही है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है।
वृषभ राशि के लोगों को लाभ में कमी, समय पर वेतन नहीं मिलता, बड़े भाई के सुख में कमी, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम। वृषभ राशि के लोगों के खर्चे बढ़ रहे हैं, बीमारी बढ़ रही, नींद नहीं आती है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। मिथुन राशि के लोगों को अच्छे स्वास्थ्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। मिथुन राशि के लोगों को धन में वृद्धि में परेशानी आ रही, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय। मिथुन राशि के लोगों को पराक्रम में और साहस में कमी आ रही है, मीडिया से लाभ में कमी, छोटे भाई बहन के साथ संबंध खराब, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। मिथुन राशि के लोगों को भूमि भवन वाहन के सुख में, माता के सुख में कमी है, स्वास्थ्य खराब रहता है माता का, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय 108 बार सुबह शाम करना चाहिए। मिथुन राशि के लोगों को शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में बाधा आती है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। मिथुन राशि के लोगों को शत्रु से, कर्जे से, रोग से परेशानी है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय नमः 108 बार सुबह शाम करना है। मिथुन राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी है, पार्टनरशिप में अड़चन है, इसके लिए मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। मिथुन राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट, लंबी बीमारी, मृत्यु का डर, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम। मिथुन राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं देता, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम। मिथुन राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आ रही है, पिता का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन है, ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम। मिथुन राशि के लोगों को लाभ में कमी, समय पर वेतन नहीं मिलता, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम। मिथुन राशि के लोगों को खर्चे बढ़ रहे हैं, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है, ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों के आरोग्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी है, ओम नमः शिवाय नमो धन दुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों को साहस की कमी है, पराक्रम में कमी है, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों को भूमि, भवन, वाहन और माता के सुख में कमी, माँ का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है।
कर्क राशि के लोगों को शिक्षा, संतति, प्रेम में परेशानी आती है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों को रोग में, शत्रु में, कर्ज में परेशानी है, कोर्ट कचहरी चल रही है, इससे मुक्ति पाने के लिए ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम। कर्क राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी, पार्टनरशिप में अड़चन, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट, मृत्यु से भय, लंबी बीमारी, पैतृक संपत्ति में मतभेद, मंत्र ओम नमो शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम। कर्क राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं देता, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आ रही है, पिता का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कर्क राशि के लोगों को खर्च बढ़ रहा है, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है, ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। इसके बाद सिंह राशि, और सिंह राशि के लोगों को आरोग्य ठीक रहने के लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय 108 बार सुबह शाम। सिंह राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम। सिंह राशि के लोगों में साहस में कमी, पराक्रम में कमी, मीडिया से लाभ में कमी, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुना 108 बार सुबह शाम करना है। सिंह राशि के लोगों को भूमि, भवन, वाहन और माता के सुख में कमी है, माँ की स्वास्थ्य, माँ, माँ का स्वास्थ्य खराब रहता है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। सिंह राशि के लोगों को शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में बाधा आ रही है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। सिंह राशि के लोगों को रोग से, शत्रु से, कर्ज से परेशान है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। सिंह राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी, पार्टनरशिप में अड़चन, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम। सिंह राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट है, लंबी बीमारी है, मृत्यु का भय है, पैतृक संपत्ति में मतभेद है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम। सिंह राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं दे रहा, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम। सिंह राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आ रही है, पिताजी का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि नहीं मिल रही है, मंत्र ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। सिंह राशि के लोगों के लाभ में कमी है, बड़े भाई के संबंध खराब है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। सिंह राशि के लोगों का खर्च बढ़ रहा है, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है। मंत्र ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। अब इसके बाद की राशि है कन्या राशि। और कन्या राशि के लोगों ने अच्छे स्वास्थ्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों के पराक्रम में, साहस में कमी है, मीडिया से लाभ नहीं मिल रहा है, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को भूमि, भवन, वाहन और माता के सुख में कमी है, माँ का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को शिक्षा, संतति, प्रेम संबंध में बाधा आती है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों के रोग से, शत्रु से, कर्ज से मुक्ति के लिए ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी, पार्टनरशिप में अड़चन, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट, मृत्यु का भय, लंबी बीमारी, पैतृक संपत्ति में मतभेद, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं देता, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम। कन्या राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आती है, पिता के स्वास्थ्य में खराबी, प्रसिद्धि में अड़चन है, ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को लाभ में कमी है, समय पर वेतन नहीं मिलता है, बड़े भाई बहनों के साथ संबंध खराब है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। कन्या राशि के लोगों को खर्च बढ़ रहे हैं, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। इसके बाद की जो राशि है तुला, और तुला राशि के लोगों को अच्छे स्वास्थ्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को पराक्रम में कमी है, साहस में कमी है, छोटे भाई बहन से संबंध खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों के भूमि, भवन, वाहन और माता के सुख में कमी है, माँ का स्वास्थ्य खराब रहता है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में बाधा आ रही है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को शत्रु से, रोग से, कर्ज से परेशान है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम। तुला राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी, पार्टनरशिप में अड़चन, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम। तुला राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट, मृत्यु से भय, लंबी बीमारी, पैतृक संपत्ति में मतभेद, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं देता, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन है, पिता का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को लाभ में कमी, समय पर वेतन नहीं मिलता, बड़े भाई के साथ संबंध खराब, इसके लिए मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय 108 बार सुबह शाम करना है। तुला राशि के लोगों को खर्च बढ़ रहा है, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। इसके बाद की जो राशि है वो वृश्चिक राशि है और वृश्चिक राशि के लोगों को अच्छा स्वास्थ्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को पराक्रम में, साहस में, मीडिया से लाभ नहीं मिल रहा है और बड़े भाई बहन के साथ संबंध खराब है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को भूमि, भवन, वाहन, माता के सुख में कमी, माता का स्वास्थ्य खराब, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में बाधा है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को रोग से, शत्रु से, कर्ज से परेशानी है, कोर्ट कचहरी से परेशानी है, तो इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों के पति पत्नी के संबंध खराब है, पति पत्नी सुख में कमी है, पार्टनरशिप में अड़चन है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार रोज सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट है, मृत्यु का भय है, लंबी बीमारी है, पैतृक संपत्ति में अड़चन है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं दे रहा, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आ रही है, पिता का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन, इसके लिए मंत्र है ओम नमो शिवाय नमो धुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों को लाभ में कमी, वेतन समय पर नहीं मिलता है, बड़े भाई बहनों के संबंध खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय 108 बार सुबह शाम करना है। वृश्चिक राशि के लोगों का खर्च बढ़ रहा है, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। इसके बाद की राशि है धनु। धनु राशि के लोगों को अच्छे स्वास्थ्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। धनु राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम करना है। धनु राशि के लोगों के पराक्रम में, साहस में कमी है, मीडिया से लाभ में कमी है, छोटे भाई बहन के साथ संबंध खराब है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। धनु राशि के लोगों को भूमि, भवन, वाहन और माता के सुख में कमी है, माँ का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। धनु राशि के लोगों को शिक्षा, संतति, प्रेम संबंध में बाधा आ रही है, इसके लिए है ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम। धनु राशि के लोगों को रोग से, शत्रु से, कर्ज से परेशानी है, कोर्ट कचहरी से परेशानी है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम। धनु राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी है, पार्टनरशिप में अड़चन है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय 108 बार सुबह शाम। धनु राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट, मृत्यु का भय, बीमारी का भय, पैतृक संपत्ति में अड़चन, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय 108 बार सुबह शाम। धनु राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं दे रहा है, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वराय 108 बार सुबह शाम। धनु राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन है, पिता का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन है, मंत्र ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय 108 बार सुबह शाम। धनु राशि के लोगों को लाभ में कमी, समय पर वेतन नहीं मिलता, बड़े भाई के संबंध खराब, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय 108 बार सुबह शाम। धनु राशि के लोगों के खर्चे बढ़ रहे, बीमारी बढ़ रही, नींद नहीं आती, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम। इसके बाद की राशि है मकर। मकर राशि के लोगों का अच्छे स्वास्थ्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी आ रही है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों के पराक्रम में कमी, साहस में कमी, मीडिया के सुख में कमी, छोटे भाई बहन के सुख में कमी, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय ओम नमो रामेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को भूमि, भवन, वाहन और माता के सुख में कमी है, माँ का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में बाधा है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को रोग से, शत्रु से, कर्ज से परेशान है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों के पति पत्नी के सुख में कमी है, पार्टनरशिप में अड़चन है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट है, मृत्यु का भय है, लंबी बीमारी है, पैतृक संपत्ति में मतभेद है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं देता, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो मल्लिका अर्जुना 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन है, पिता का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को लाभ में कमी, वेतन समय पे नहीं मिलता, बड़े भाई के संबंध खराब है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। मकर राशि के लोगों को खर्चे बढ़ रहे हैं, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। इसके बाद वाली राशि है कुंभ राशि। कुंभ कुंभ राशि के लोगों को अच्छा स्वास्थ्य के लिए ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों को धन में, कुटुंब में परेशानी है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों के पराक्रम में, साहस में कमी है, मीडिया से लाभ में कमी है, छोटे भाई बहन के संबंध खराब है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों को भूमि, भवन, वाहन और माता के सुख में कमी है, माँ का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों को शिक्षा में, संतति में, प्रेम संबंध में बाधा है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों को रोग से, शत्रु से, कर्ज से परेशानी है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों को पति पत्नी के सुख में कमी है, पार्टनरशिप में अड़चन है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वरा 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट है, मृत्यु का भय है, लंबी बीमारी, पैतृक संपत्ति में मतभेद, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुना 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं देता, धार्मिक यात्रा में अड़चन है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय 108 बार सुबह शाम। कुंभ राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आ रही है, पिता का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन है, ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय 108 बार सुबह शाम। कुंभ राशि के लोगों को लाभ में कमी, वेतन समय पर नहीं मिलता है, बड़े भाई बहन के साथ संबंध खराब, ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय 108 बार सुबह शाम करना है। कुंभ राशि के लोगों के खर्चे बढ़ रहे हैं, बीमारियां बढ़ रही हैं, नींद नहीं आती, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय, 108 बार सुबह शाम करना है। आगे की राशि है मीन राशि। मीन राशि के लोगों के लिए अच्छा स्वास्थ्य के लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो त्र्यंबकेश्वराय, 108 बार सुबह शाम। मीन राशि के लोगों को कुटुंब में धन में परेशानी है, उसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो रामेश्वराय, 108 बार सुबह शाम। मीन राशि के लोगों को पराक्रम में साहस में कमी है, मीडिया में कमी है, मीडिया के सुख में कमी है, छोटे भाई बहन के साथ संबंध खराब है, मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो सोमनाथाय, 108 बार सुबह शाम करना है। मीन राशि के लोगों को भूमि भवन वाहन और माता के सुख में कमी है, माँ का स्वास्थ्य खराब है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो नागेश्वराय, 108 बार सुबह शाम करना है। मीन राशि के लोगों को शिक्षा, संतति, प्रेम संबंध में कमी है, बाधा है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो ओमकारेश्वराय, 108 बार सुबह शाम। मीन राशि के लोगों को शत्रु से, कर्ज से, रोग से परेशान है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो धुष्णेश्वराय, 108 बार सुबह शाम। मीन राशि के लोगों के पति पत्नी के सुख में कमी, पार्टनरशिप में अड़चन, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो मल्लिकार्जुनाय, 108 बार सुबह शाम करना है। मीन राशि के लोगों को मृत्यु तुल्य कष्ट, मृत्यु का भय, लंबी बीमारी, पैतृक संपत्ति में मतभेद, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो महाकालेश्वराय, 108 बार सुबह शाम करना है। मीन राशि के लोगों को भाग्य साथ नहीं देता, धार्मिक यात्रा में बाधा, इसके लिए मंत्र ओम नमः शिवाय नमो वैद्यनाथाय, 108 बार सुबह शाम करना है। मीन राशि के लोगों को नौकरी में अड़चन आ रही है, पिताजी का स्वास्थ्य खराब है, प्रसिद्धि में अड़चन है, ओम नमः शिवाय नमो विश्वनाथाय, 108 बार सुबह शाम करना है। मीन राशि के लोगों को लाभ में कमी, समय पर वेतन नहीं मिलता, बड़े भाई बहन के सुख में कमी, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो भीमा शंकराय, 108 बार सुबह शाम करना है। मीन राशि के लोगों के खर्चे बढ़ रहे हैं, बीमारी बढ़ रही है, नींद नहीं आती है, इसके लिए मंत्र है ओम नमः शिवाय नमो केदारनाथाय, 108 बार सुबह शाम करना है। मेष राशि से मीन राशि के लोगों की परेशानियां बताई हैं, कौन सी परेशानी के लिए कौन सा मंत्र है वह मंत्र बताया है। आपकी जितनी परेशानी है उतने मंत्र सुबह शाम 108 बार पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं तो आपकी परेशानियां जल्दी खत्म हो जाएंगी। और परेशानियां खत्म होने तक मंत्र करना है, आपका जीवन सुखी हो जाएगा। आपका मंगल हो। आप सबने मुझे देखा सुना, इसके लिए आपको धन्यवाद। आप सब में स्थित दिव्य आत्मा को मेरा शत शत नमन। धन्यवाद।